Friends, welcome to my channel. आज मैं आपके साथ उबले हुए आलू से एक बहुत ही टेस्टी nashta recipe शेयर कर रही हूँ, जिसे बच्चे और बड़े सभी पसंद करेंगे और खाने में बहुत टेस्टी है। इसे आप फ्रेंच फ्राइज़ कह सकते हैं, आलू की स्टिक्स कह सकते हैं, आप इसे आलू से बना हुआ nashta कह सकते हैं। बहुत ही क्रिस्पी बनता है, एकदम टेस्टी बनता है। आप इसे मेहमानों के लिए भी बना सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। बनाने के लिए मैंने यहाँ पे देखिए आलू लिए हैं, उबले हुए आलू हैं ये आलू लिए हैं, उबले हुए उबाल करके ठंडा कर लिया है। आप चाहें तो इसे बिल्कुल बारीक सा तोड़ सकते हैं, बिल्कुल क्रश कर लें बारीक, या फिर कद्दूकस कर लें। मैं इसको कद्दूकस कर रही हूँ, यानी कि ग्रेट कर रही हूँ मैं इसे। तो बिल्कुल बारीक कर लेना है आपको इसे। इस नाश्ते को बनाकर आप बच्चों को टिफ़िन में दे सकते हैं, बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आता है ये। तो यहाँ पे देखिए आलू को मैंने ग्रेट कर लिया है। इसी तरीके से हम सारे आलूओं को ग्रेट कर लेंगे और इस तरीके से जब आप इसे बनाएंगे तो ये बहुत ही इवन बनेगा, कहीं से भी टूटेगा नहीं। इसलिए आप इसको ग्रेट कर लें या फिर बिल्कुल बारीक तोड़ लें। तो यहाँ पे आलू को ग्रेट कर लिया है। अब इसमें कुछ चीज़ें ऐड करूँगी। हरा धनिया डालेंगे एक मुट्ठी भर के बारीक कटा हुआ, इससे टेस्ट भी अच्छा आता है और जो हमारे फ्रेंच फ्राइज़ बनते हैं उसमें इसका लुक भी बहुत अच्छा आता है। तो हरा धनिया ज़रूर ऐड करें। एक चम्मच कुटी हुई काली मिर्च ऐड करेंगे और इसके अलावा इसमें जाएगा एक आधा छोटी चम्मच ऑरिगेनो। ऑरिगेनो नहीं है आपके पास तो आप पास्ता सीजनिंग ऐड कर सकते हैं, कोई भी मिक्स हर्ब्स ले सकते हैं, इससे इसमें टेस्ट बहुत अच्छा आता है। इसके अकॉर्डिंग नमक डाल लेंगे, आधा छोटी चम्मच के बराबर नमक डाल रही हूँ। अच्छा, नमक जो है थोड़ा सा कम डालना है आपको, क्योंकि पास्ता सीजनिंग या जो इटालियन हर्ब्स होते हैं उसमें थोड़ा सा नमक होता है और चीज़ भी ऐड कर रही हूँ इसमें, तो चीज़ में भी थोड़ा सा नमक होता है। तो यहाँ पे एक मुट्ठी भर के मैं इसके अंदर चीज़ ऐड कर रही हूँ। मोज़रेला चीज़ है मेरे पास, तो मैं यहाँ पे मोज़रेला चीज़ यूज़ कर रही हूँ। आपके पास कोई भी चीज़ पड़ी हो वो आप यूज़ कर सकते हैं, या फिर आप इसे बिना चीज़ के भी बना सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे एक से डेढ़ मुट्ठी चीज़ भर के डाला है इसके अंदर, और इसके अंदर मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा मैदा, चार छोटे चम्मच भर के मैदा ऐड कर रही हूँ इसके अंदर। मैदा नहीं है तो कॉर्नफ्लावर ऐड कर सकते हैं, अरारोट ऐड कर सकते हैं, या फिर चावल का आटा भी आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे इसे। हाथों से मैंने अच्छी तरीके से इसे मिक्स कर लिया है। ये देखिए बिल्कुल स्मूथ हो गया है। अब आप चाहें तो इसे किसी भी शेप में बना सकते हैं। मैं इसको थोड़ा सा फ्रेंच फ्राइज़ की साइज़ में बना रही हूँ, लंबाई में बनाऊंगी। तो मैंने यहाँ पे एक लिया है, आप कोई भी दूध की थैली वगैरह ले सकते हैं। तो इसके अंदर मैं ये जो मिक्सचर है इसको ऐड कर लूँगी, इसको डाल लूँगी इसके अंदर, और उसके बाद फिर हम इसके लंबाई में स्टिक्स बना लेंगे। तो यहाँ पे मैंने ये आधा डाल लिया इसके अंदर, और नीचे से इसको आप जितना पतला बनाना चाहते हैं उसके हिसाब से कट कर लें। तो मैंने इसको भर लिया है।
और इसको हल्के हाथ से आप नीचे की साइड प्रेस करेंगे तो ये सारा मिक्सचर नीचे की साइड आ जाएगा। मैंने थोड़ा सा इसमें कट लगा लिया है नीचे। अब आप इसके आराम से स्टिक्स बना सकते हैं जितने बड़े आपको बनाने हैं। मैं मीडियम से साइज़ के स्टिक्स बना रही हूँ, आप इसके और लंबे स्टिक्स बना सकते हैं। ये देखिए, इस तरीके से आप बनाएंगे तो ये बहुत ही स्मूथ सा बनेगा और जल्दी भी बन जाएगा। तरीके से नहीं बनाना चाहते तो आप इसे किसी भी शेप में, हाथों से टिक्की की शेप में बना सकते हैं या फिर आप हाथों से भी रोल कर सकते हैं इसे छोटे-छोटे साइज़ के। तो यहाँ पे मैंने ये इस तरीके से सारे रोल्स जो है बना लिए हैं। बीच में से अगर टूट जाता है तो हाथों से आप इसको फिर से फिक्स कर सकते हैं। बहुत ही ईजी है इसे बनाना। तो सारे स्टिक्स बना लिए मैंने। अब इनको फ्राई करते हैं। फ्राई करने के लिए ऑयल का टेम्परेचर एकदम अच्छा गर्म होना चाहिए। जब ये स्टिक्स आप इसके अंदर डालेंगे तो तभी आपकी स्टिक्स अच्छे से फ्राई होंगी। अब फ्लेम को आपने मीडियम रखना है। मीडियम फ्लेम पे आपको इन्हें फ्राई करना है, बिल्कुल लो फ्लेम पे नहीं करना है। मीडियम फ्लेम पे आप इन्हें दोनों साइड से अच्छा सा गोल्डन ब्राउन कलर आने तक फ्राई कर लें। हमने इसमें चीज़ ऐड किया है तो जिसकी वजह से एक आध स्टिक चिपक रही है, वो बाद में सब अलग हो जाएगा। तो आप इसको गोल्डन ब्राउन कलर आने तक फ्राई कर लीजिए। और ये देखिए हमारी सारी स्टिक्स बन के रेडी हैं। इसी तरीके से हम बाकी के नाश्ते को बना लेंगे। तो यहाँ पे देखिए बाकी का नाश्ता भी मैंने बना लिया है। चाय के साथ खा सकते हैं, शाम को छोटी मोटी भूख लगती है तो आप चाय के साथ बना सकते हैं। बच्चों को कुछ देना है अच्छा खाने को चटपटा सा तो आप ये बनाकर बच्चों को दे सकते हैं। तो बच्चे बड़े खुशी खुशी इनको फ्रेंच फ्राइज समझ के खाएंगे और इनका टेस्ट भी ऑलमोस्ट ऐसा ही होता है जैसे हम फ्रेंच फ्राइज खा रहे हैं। आप इसमें टमाटो केचप के साथ खा सकते हैं या फिर मेयोनीज के साथ खा सकते हैं या फिर ऐसे ही आप इसे खा सकते हैं। आलू के नाश्ते की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। चैनल पे पहली बार आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। And thanks for watching this video.